Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे two questions, question number nine and question number ten. तो ये दोनों क्वेश्चन सिमिलर हैं, इसलिए हमने एक ही क्वेश्चन में एक ही वीडियो में ले लिया है। ठीक है, क्या बोल रहा है, find the greatest number of two digits which is a perfect square. तो हमें दो डिजिट्स का ग्रेटेस्ट नंबर बताना है जो एक perfect square हो, और यहाँ बताना है क्या कि find the least number of three digits. तो थ्री डिजिट्स का एक लिस्ट नंबर बताना है जो perfect square हो। ओके, तो यहाँ पर कैसे अप्रोच करेंगे, क्या तरीका है। देखिए, जब पूछा है टू डिजिट्स का, इसका मतलब कि समझ जाइए यहाँ पर कि टू डिजिट्स के जो नंबर्स होते हैं, सबसे लोएस्ट नंबर होता है टेन और हाईएस्ट नंबर होता है नाइन्टी नाइन, मतलब कि ग्रेटेस्ट नंबर होता है नाइन्टी नाइन। लेकिन ग्रेटेस्ट नंबर नाइन्टी नाइन जो है ना perfect square नहीं है। हमें बताना है कि वो ग्रेटेस्ट हो और perfect square हो, तो नाइन्टी नाइन तो आंसर होगा ही नहीं। ठीक है, और टेन तो लिस्ट नंबर है, तो हमें बताना है कि ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा टू डिजिट्स का जो perfect square हो। तो हम करेंगे क्या, हमें ये पता नहीं चल पाएगा इसमें से। तो हम करेंगे क्या, आ, हम स्टार्ट करेंगे टेन के ऊपर जो सबसे perfect square होगा वो किसका स्क्वायर है। तो हम जानते हैं कि फोर का स्क्वायर जो होता है वो सिक्सटीन होता है, तो टेन के जस्ट ऊपर वाला जो स्क्वायर है वो क्या है, सिक्सटीन है। तो हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे, we have solution में नाइन का, we have हमें क्या मिलेगा, देखिए फोर का जो स्क्वायर होता है वो क्या होता है, सिक्सटीन होता है, राइट। ये मिल गया सिक्सटीन। अब यहाँ पर फाइव का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, ट्वेंटी फाइव। देखिए टू डिजिट्स का हमारे यहाँ नंबर मिल रहा है, ये भी square number है और ये भी एक square number है और टू डिजिट के नंबर्स हैं। बस हमें करना क्या है कि वो ग्रेटेस्ट नंबर निकालना है, तो इसको स्क्वायर करते जाइए। देखिए सिक्सटीन के बाद मिलेगा ट्वेंटी फाइव, उसके आगे करेंगे तो क्या मिलेगा, सिक्स का square means thirty six, means twenty five के ऊपर जो नंबर है वो है आपका थर्टी सिक्स। उसके बाद सेवन का स्क्वायर मीन्स फोर्टी नाइन और थर्टी सिक्स के बाद जो नंबर है वो क्या है, फोर्टी नाइन है। उसके बाद एट का square means sixty four, means forty nine के ऊपर जो नंबर है वो क्या है, सिक्सटी फोर है। और उसके बाद है नाइन स्क्वायर मीन्स एट्टी वन। अब सिक्सटी फोर के बाद क्या है, एट्टी वन है। और एट्टी वन के बाद कोई भी ऐसा square number नहीं है जो टू डिजिट का हो और वो perfect square number हो, क्योंकि हमारे पास इसके बाद आता है टेन का स्क्वायर और टेन का स्क्वायर करते हैं तो मिल जाता है हंड्रेड, और हंड्रेड जो है थ्री डिजिट का लिस्ट square number है, लिस्ट नंबर है जो कि एक perfect square number है। ठीक है, तो जो सेकंड क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टेन, उसका आंसर यहीं पे मिल गया हमें। ठीक है, तो पहले पहले आंसर जो मिला है वो मिला है कि eighty one is the is the greatest number of two digits. 81 is the greatest number of two digits which is a perfect square, क्योंकि अब 81 के ऊपर जाने पर 3 डिजिट का नंबर आता है जो कि perfect square होता है। ठीक है, तो यहाँ पर लिख देंगे clearly, clearly, clearly 81 is the greatest number of two digits, number of two digits which is a perfect number, perfect square number. तो हमारा ये पहला जो क्वेश्चन नंबर 9 है इसका सोल्यूशन हो गया, 81 होगा, क्योंकि 81 के ऊपर जाने पर 3 डिजिट का नंबर मिल जाता है। अब दूसरा जो क्वेश्चन नंबर 10 पूछा है वो पूछा गया find the least number of 3 digits. हमें बताना है कि लीस्ट नंबर, सबसे छोटा नंबर बताना है 3 डिजिट्स का जो एक perfect square हो। तो 3 डिजिट का जो लीस्ट नंबर होता है वह 100 होता है, और 100 ही क्या है, perfect square है, क्योंकि वो 10 का स्क्वायर होता है। तो, अ, जो 10 का सॉल्यूशन होगा इसमें तो तुरंत यहाँ मिल जाएगा कि क्लियरली हम यहाँ लिख सकते हैं डायरेक्टली कि क्लियरली यहाँ पर हम देख सकते हैं यहाँ पर कि 100 is the least number, least number of 3 digits which is a perfect square, which is a perfect square. Okay, तो मतलब कि यहाँ पर कुछ करना नहीं है इस क्वेश्चन में भी 10 में, बस आप ऐसे लिख दीजिएगा और दिखाइएगा कि 10 स्क्वायर करने पर 100 आता है, और 100 ही क्या है, लीस्ट नंबर है 3 डिजिट का, और ये perfect square ही है। किसका perfect square है, मतलब 100 जो है perfect square है, तो किसका स्क्वायर है, 10 का स्क्वायर है। ठीक है, अब 10 के बाद यदि 11 का करते हैं, 11 स्क्वायर करेंगे तो 121 आ जाएगा। ये भी 3 डिजिट का नंबर है, लेकिन ये लीस्ट नंबर नहीं है। हमें बताना क्या है, least number of 3 digits. यदि ये पूछा होता अब यहाँ पर कि greatest number of 3 digits क्या होगा, तो अब क्या करना पड़ता, आपको ये स्क्वायर बढ़ाना पड़ता, 12 का निकाल-, निकालना पड़ता, 13 14 15 16, ऐसे अब जाते तो आप देखते कि 30 का जब निकालेंगे, निकालेंगे आप तो मिलेगा आपको थ्री थ्री नाइन, नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड मिल जाएगा। और इसके ऊपर जाएंगे यदि 31 का स्क्वायर तो मिलेगा आप 961, और उसके बाद यदि जाते हैं 32 का स्क्वायर तो ये मिल जाता है 1024। देखिए यहाँ पर ये बढ़ गया ना, मतलब कि इसके ऊपर वाला ही 3 डिजिट का नंबर है जो कि ग्रेटेस्ट नंबर है, जो perfect square है, मतलब 31 का स्क्वायर। तो आपको ये सब भी जानना चाहिए कि 3 डिजिट का जो ग्रेटेस्ट, अ, नंबर कौन सा होगा जो perfect square होगा, वो आपको याद रखना चाहिए, जो कि है 961।
Okay, तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन 9 एंड 10। तो thank you so much for watching, bye.